दोस्तों welcome back to the channel Srishti Study Point और उत्तर प्रदेश में पुलिस कांस्टेबल भर्ती को लेकर यहाँ पर हम तैयारी कर रहे हैं और PREVIOUS YEAR के बहुत सारे पेपर चैनल पर अपलोड किए हैं। आप सभी को पता है कि 17-18 फरवरी 2024 को इसका एग्ज़ाम है, तो तैयारी में लगे रहिए। और आज फिर एक पेपर मैं लेके आई हूँ PREVIOUS YEAR का, और इसको हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम भारत के बाहर हुआ है? भारत से उसका उद्गम नहीं हुआ है, ठीक है, पैदा नहीं हुई है वहाँ से वो नदी, तो वो है ब्रह्मपुत्र। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी भारत से नहीं पैदा हुई। भूगोल आपने अगर अच्छे से पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि गंगा, यमुना और नर्मदा नदी तीनों ही का उद्गम स्थल भारत में ही है। इग्लू क्या है? बहुत छोटे हम लोग जब हुआ करते थे तो छोटे बच्चों की किताबों में आज भी आपको दिखता है, बर्फ़, जहाँ बहुत सारी बर्फ़ गिरती है वहाँ बर्फ़ का बना हुआ ऐसे घर होता है और उसका छोटा सा गेट होता है, उसमें लोग एस्किमो लोग रहते हैं, तो उसे इग्लू कहते हैं। ठीक है, तो यही है इग्लू, गुंबद के आकार का घर या झोपड़ी होती है जो कठोर बर्फ की सिल्ली से बनी होती है और इसमें कौन रहते हैं? एस्किमो। ये क्वेश्चन आ सकता है, एस्किमो कहाँ रहते हैं, तो इस, इस टाइप के क्वेश्चन इसलिए तैयार कर लीजिए। तीसरा क्वेश्चन है प्रच्छन्न यानी कि छिपी बेरोजगारी का परिणाम बताइए। अर्थशास्त्र का क्वेश्चन है और बहुत प्रकार की बेरोजगारी होती है, तो यहाँ पर छिपी बेरोजगारी का परिणाम है अनुत-, अनुत्पादक कर्मचारियों की संख्या में वृद्धि। फिर इसके बाद चौथ यहाँ पर देखते हैं चौ-, ये अगला क्वेश्चन, यह है चंबल नदी किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। चंबल आपको पता है एमपी में है। इसके बाद उत्तर प्रदेश से मिला हुआ है बिल्कुल, ठीक है। इसके बाद एक अगला क्वेश्चन है इतालवी यात्री जिसमें विजयनगर साम्राज्य का अत्यंत प्रशंसा, प्रशंसात्मक विस्तृत वर्णन किया है, ठीक है, जिसमें तो वह कौन था जिसने विजयनगर साम्राज्य का बहुत अच्छा विस्तृत वर्णन किया? वो है निकोलो कोंटी। अगला प्रश्न है स्वतंत्रता के बाद रियास-, रियासतों का एकीकरण, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसीलिए स्टैचू ऑफ यूनिटी बनी है, वो किसकी है? सरदार बल-, वल्लभ भाई पटेल की। सरदार वल्लभ भाई पटेल की नर्मदा नदी के किनारे पर गुजरात में है ना। तो ये जो है इसीलिए क्योंकि उन्होंने क्या किया था, जब स्वतंत्र हुआ था भारत तो बहुत सारी रिया-, रियासतें थीं कि किसी राजा की रियासत, किसी राजा की रियासत, तो सारी रियासतों को मिला के उन्होंने क्या बना दिया, एक अखंड भारत, है ना। तो ये इन्हीं का काम था। तो रियासतों का एकीकरण की भूमिका में सबसे बड़ा रोल सरदार वल्लभ भाई पटेल का था। फिर अगला है चारकुला नृत्य, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आता भी है, यूपी का नृत्य है ये। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे जो दिए होते हैं जले हुए, वो अपने सिर पर लेकर महिला नाचती है। हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? तो ये कन्नौज में थी। बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। मैंने बौद्ध धर्म से रिलेटेड वीडियो चैनल पर अपलोड की है, आप लोग जाके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी वीडियो है, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पर कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है, तो ये बिट्स में किया जाता है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह जो था वो आर्यभट्ट था। जीवाश्म किस प्रकार के शैल में पाई जाती है? तो परतदार शैल में, क्योंकि एक परत है, इसके ऊपर कोई व्यक्ति, कोई जानवर या कोई मनुष्य या कोई भी चीज़ मर गई, उसके बाद दूसरी परत बन जाएगी यहाँ पर, तो वो यहाँ पर दब जाएगा और ये क्या बन जाएगा? ये जीवाश्म। फिर यहाँ पर कोई, तो इस तरह से इसीलिए परतदार शैल जो होती है पर पत्थर, ठीक है, जिसे हम पहाड़ कहते हैं, उसकी बात हो रही है। रॉक्स की। वायुमंडल में कौन सी गैस सबसे ज़्यादा होती है? नाइट्रोजन होती है, आप सभी को पता है। और यहाँ पर मुझे बताइए कि कितने परसेंट नाइट्रोजन होती है, ठीक है। इस, इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, चौदहवां क्वेश्चन ये है यहाँ पर, कौन सी हवा, कौन सी हवा वर्षा में दो बार अपनी दिशा परिवर्तित करती है? तो मानसून हवा जो है वो दो बार वर्ष में अपनी दिशा परिवर्तित करती है, ठीक है। तो एक बार में क्या होता है कि इधर हाँ जो यूपी का क्षेत्र है इन सब क्षेत्रों में बारिश होती है और लौटते वक्त क्या होता है फिर ये तमिलनाडु वगैरह में बहुत बारिश होती है, तो इसलिए ये अपनी वो चेंज करती है दिशा। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर ये दे रखा है, ज्वार भाटा की उत्पत्ति का कारण क्या है? तो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण है ज्वार भाटा की उत्पत्ति, उत्पत्ति जो ज्वार भाटा आते हैं समुद्र में। और ये जो मैंने पेपर है ये गूगल से डाउनलोड किया था, तो इसलिए जहाँ से डाउनलोड किया था उनका वाटर मार्क इस पर लगा हुआ है। गोबी कालाहारी अटाकामा सहारा कहाँ पे हैं? तो ये क्या पूछे गए हैं? ये मरुस्थल हैं। और ये जो मरुस्थल सारा क्या है, क्या पूछा कहाँ पर नहीं, तो ये सहारा का अटाकामा और कालाहारी गोढ़ी गोबी ये सब अलग अलग जगह हैं और ये सब मरुस्थल हैं, ठीक है। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे, इसको याद रखिएगा, तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? पार्श्वनाथ। और इसके बाद ये बताइएगा कि महावीर स्वामी तो कौन से तीर्थंकर थे, ये भी बताइएगा। अगला यहाँ पर तो ये क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा है कि महावीर स्वामी कौन से तीर्थंकर थे, ये बताइएगा। और इन ये जो थे अंतिम तीर्थंकर थे, ये भी मैं आपको बता दूँ जैन धर्म के, लेकिन नंबर आप बताएंगे, बहुत ईजी है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? तो नर्मदा नदी जो है डेल्टा नहीं बनाती, क्यों? क्योंकि एक जो है किस तरफ बहती है? पूरब से पश्चिम की ओर बहती है, और ये जो है डेल्टा ना बनाकर एस्चुरीज बनाती है। एस्चुरीज क्या होता है? जैसे बहुत ऊंचाई से जब पानी गिर रहा है वो एस्चुरीज बनती है। और डेल्टा कहाँ बनता है? ढलान होते हुए आता है, आता है, पानी आता है, उसे उसे ढाल मिल जाता है और बहुत सारे यहाँ पर उसके पार्टीशन हो जाते हैं या समुद्र में मिल जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। और ये बताइएगा कि न, जो नर्मदा नदी का मुहाना है वो किधर है, वो ये भी आपको बताना है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर छोड़ रही हूँ जिससे कि आप इसको अच्छे से पढ़ पाएँ। एशियाई खेलों में 400 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला कौन थी? तो कमलजीत संधू। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये अभी आया था, इस बार भी किसी एग्जाम में आया था, ठीक है, एपीएस के एग्जाम में आया था शायद यूपीपीएससी के द्वारा। नीलकंठ में कौन सा समास है? तो बहुब्रीहि समास है, नीला है कंठ जिसका। अब आगे बढ़ते हैं, इक्कीसवां क्वेश्चन है यहाँ पर, उत्तर प्रदेश की कुल आबादी भारत की आबादी का कितना है? सोलह दशमलव चार परसेंट। ये क्वेश्चन आ सकता है जनसंख्या की दृष्टि से, ठीक है, और जनगणना पढ़ लीजिएगा, उससे क्वेश्चन जरूर आ रहा है। बांग्लादेश के क्रिकेट मैदान में किस खिलाड़ी की मृत्यु हुई थी? तो रमन लांबा। इस तरह से निम्नलिखित यहाँ पर दिया है गैर परंपरागत, गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत कौन से हैं? तो पवन और ज्वार, ये दोनों गैर परंपरागत हैं, जबकि कोयला और पेट्रोलियम जो है परंपरागत ऊर्जा स्रोत हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, चौदहवां क्वेश्चन है कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, सभी को पता है ये। भारत में संपत्ति का अधिकार अब रह गया है तो वो कानूनी अधिकार हो गया है, तीन सौ ए में रख दिया गया है, तीन सौ का भी कहते हैं इसे अनुच्छेद, ठीक है। और कौन से अनुच्छेद से हटाया गया है? ठीक है, हमारे मौलिक अधिकार का ही अनुच्छेद है संपत्ति का अधिकार, ये आप बताएंगे। अगला, अगला यहाँ पर है छब्बीसवां question, Jim Corbett national park कहाँ पर है? रामनगर नैनीताल में है, यानी कि ये उत्तराखंड में है। कहाँ पर है? उत्तराखंड में। ये क्वेश्चन इस तरह से आता है। इसके बाद है अगला सुंदरबन कहाँ पर, सुंदरबन क्या है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा, ये आ गया डेल्टा। देखिए डेल्टा और एस्चुरी होता है, तो गंगा नदी जो है और ब्रह्मपुत्र नदी हमेशा डेल्टा बनाती हैं, तो ये सुंदरबन वहाँ पर पाए जाते हैं। बहुत अच्छे वन, मतलब जो सदाबहार हर समय रहते हैं। ध्वनि मापक की इकाई को क्या कहते हैं? तो ध्वनि मापक की इकाई को कहते हैं डेसीबल, ये दे रखा है, ठीक है, डेसीबल में नापते हैं ध्वनि। अगला प्रश्न है यहाँ पर, हरित गृह प्रभाव किस गैस की अधिक मात्रा के कारण होता है? सबको पता है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। पहले इतना सरल पेपर आता था समझ लीजिए, लेकिन अब जो पेपर का लेवल डेफिनेटली टफ होगा क्योंकि बहुत बच्चों ने फॉर्म भरा है। ताजमहल बदरंग क्यों हो रहा है? अम्लीय वर्षा के कारण हो रहा है, एसिडिक रेन होती है वहाँ पर। और क्यों हो रहा है? क्योंकि मथुरा रिफाइनरी है वहाँ पर, मथुरा पास में ही है और मथुरा ऑयल की रिफाइनरी है, तो इस वजह से वहाँ पर ये दिक्कत आ रही है। इसके बाद यहाँ पर है अंटार्कटिका जाने वाले पहले भारतीय दल के प्रभारी डॉक्टर एस जे कासिम। इसके बाद है निम्नलिखित में कौन सा, कौन संघनन नहीं, संघनन नहीं है, तो इसके अंतर्गत यहाँ पर पूछा है, तो ये ओस, कोहरा, धुआं, धुंध, पाला, इस तरह से पूरा दे रखा है। तो धुआं जो है वो संघनन, संघनन के अंतर्गत नहीं आता, जबकि ये सब आते हैं, ठीक है, कंडेंस नहीं, क्योंकि इनकी वजह से देख लीजिए सूर्य देवता निकलते हुए भी नहीं दिखते हैं। इसके बाद निम्नलिखित कोहरा की वजह से देखिए कभी-कभी निम्नलिखित उष्ण कटिबंध क्षेत्र कौन सा है ये पूछ रहे हैं, तो उष्ण कटिबंध क्षेत्र हमेशा कर्क से, कर्क रेखा से मकर रेखा के मध्य होता है। ये है हमारी पृथ्वी, इसके बीच में विषुवत रेखा जो पृथ्वी को उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव में बांटती है, इसके साढ़े तेईस डिग्री पर कर्क है और यहाँ पर मकर रेखा है साढ़े तेईस, ये जीरो डिग्री है। और ये देशांतर, वो देशांतर नहीं, वो कहेंगे उसको क्या कहते हैं इसको, यहाँ पर थोड़ा मिस हो रहा है मेरे ये, तो ये जो है यहाँ पर साढ़े तेईस डिग्री है उत्तर की तरफ और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण की तरफ। तो ये कर्क ये मकर, इस बीच में क्या होता है, सब उष्ण कटिबंध क्षेत्र है, क्योंकि सबसे ज़्यादा यहाँ पर बारिश और गर्मी का क्षेत्र रहता है इसलिए। इसके बाद अगला है यहाँ पर अक्षांश रेखाएं, देशांतर अक्षांश याद आ गया। उपकार को याद रखने वाला, अब देखिए ये हिंदी से रिलेटेड प्रश्न आ गए। उपकार को याद रखने वाले को कृतज्ञ कहते हैं, उपकार को जो याद नहीं रखता उसे कृतज्ञ कहते हैं। निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो तत्सम और तद्भव बहुत अच्छे से मैंने वीडियो में पढ़ाया, आप हिंदी वाली प्लेलिस्ट में जाके देखिए। तत्सम जो होते हैं आप कैसे पहचानेंगे, बहुत आसानी से पहचान लेंगे। अंश इसमें तत्सम है और यहाँ पर कोई भी तत्सम नहीं है। इसके बाद ये है कलपक्कम। कलपक्कम कहाँ कहाँ पर है? तो ये परमाणु ऊर्जा केंद्र है, ठीक है। पल कलपक्कम में क्या चीज़ है? परमाणु ऊर्जा केंद्र। ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनने का मतलब क्या होता है? आप अपनी प्रशंसा स्वयं कर रहे हैं, यही तो होता है, कहते हैं अपने मुंह मियाँ मिट्ठू मत बनो। अब आगे देखते हैं प्रश्न। आगे यहाँ पर प्रश्न है, राज्यसभा की सदस्य अवधि होती है छः वर्ष, सभी को पता है, और दो दो वर्ष वाला ऐसे इश्यू रहता है, और छः वर्ष तक जो है वो अगर राज्यसभा सदस्य छः वर्ष तक वो वो जो है उनका खत्म हो जाता है कार्यकाल, फिर अगले छः वर्ष छः वर्ष तो पूरा ऐसा पूरी राज्यसभा कभी भंग नहीं होती, जैसे लोकसभा हो जाती है, राज्यसभा कभी नहीं होती, ये भी क्वेश्चन आता है। देश में मुद्रा की आपूर्ति को नियंत्रित कौन करता है? भारतीय रिजर्व बैंक करता है, आरबीआई, ठीक है। इसके बाद है मगध साम्राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो वो उदयन था। सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने करवाया था। और सुविख्यात जो स्वर्ण मंदिर है वो कहाँ है? वो वो पर क्या निर्माण है? स्वर्ण मंदिर किस स्थान पर है? तो ये कोणार्क में स्थित है। और कोणार्क कहाँ पर है ये बताइएगा, ठीक है। वो स्वर्ण मंदिर में क्या होता है? सूर्य का प्रकाश सबसे पहले आता है, ठीक है। इसके बाद भारत के वर्तमान राष्ट्रपति, ये उस समय का क्वेश्चन था, लेकिन अब जो हैं वो भारत के वर्तमान राष्ट्रपति आप बताइएगा कौन हैं, ठीक है। मुर्मू जी हैं, मेल हैं, फीमेल हैं, ये सब आप बताइएगा फिलहाल, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फीमेल के पर्पज से, क्योंकि आप सभी को पता है कि हैं, है ना, तो इस वजह से मैं यहाँ पर अब पूरा बता देती हूँ। तो कौन है वो? द्रौपदी मुर्मू जी, ठीक है। और यहाँ पर और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि ये जो हैं वो जनजातीय उससे संबंधित हैं, तो इसलिए याद रखिएगा, इनका पूरा पढ़ लीजिएगा पहले कहाँ की राज्यपाल रही थी, क्या रहा था, ये किस क्षेत्र को बिलोंग करती हैं, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर अगला प्रश्न है भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। अब देखिए ये इस उस समय का क्वेश्चन है और अब के मुख्य न्यायाधीश पढ़ लीजिएगा। इसका नीना दाबू दाबूलरी क्यों चर्चा में रही, ये क्वेश्चन इस टाइप के आ सकते हैं, तो इनको आप जो है बिल्कुल कभी ये मत सोचिएगा कि ये पुराना क्वेश्चन है। तो मिस अमेरिका के ताज मिलने के कारण, ठीक है। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री अब कौन बने वो याद रखिएगा। तेलंगाना राज्य किस राज्य के विघटन के विघटन से बनने वाला है, तो बन गया है तेलंगाना अब तो, तो वो आंध्र प्रदेश से विघटित हुआ है। और कब हुआ, कब इसका गठन हुआ, इसकी राजधानी क्या है, ये सब पढ़ लीजिएगा। ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको अपडेट रहे कि किस टाइप के। देखिए नवंबर दिसंबर 2013 में किस राज्य की विधानसभा में चुनाव नहीं हो रहे थे, उस समय झारखंड है। ये देखिए, ये ये देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वन्य प्राणी सप्ताह प्रतिवर्ष कब से कब मनाया जाता है, तो एक से सात अक्टूबर के बीच वन्य प्राणी सप्ताह मनाया जाता है। अगला यहाँ पर देखिए ये प्रश्न है, ये भी करंट का था उस समय का, हाल ही में इस स्वतंत्रता ये पूरा लिखा है, पनडुब्बी, तो ये क्वेश्चन नहीं आएगा। येन किसकी मुद्रा है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जापान की है। मुद्राएं पढ़ लीजिएगा सब जगह की, और जापान का सीक्वेंस, उनके जो द्वीप है ना जापान के, उनका सीक्वेंस पढ़ लीजिएगा। सीक्वेंस खूब आ रहा है आजकल, दक्षिण उत्तर से दक्षिण को मिलाइए, दक्षिण से उत्तर को मिलाइए, सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है जापान का, इस तरह के, ठीक है। रॉबर्ट कैनिगेल की पुस्तक the man who knew infinity, ठीक है, ये है श्रीनिवास रामानुजम की, the man who knew infinity, जिसे इन्फिनिटी के बारे में पता है, इन्फिनिटी ऐसे होता है अनंत के बारे में, तो ये रॉबर्ट कैनीमैन कैनीगेल की पुस्तक है और ये जो है वो श्रीनिवास रामानुजम की जीवनी पर आधारित है। तो पुस्तकें पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। इसके बाद यहाँ पर लिखा है सार्वजनिक क्षेत्र की दो इकाइयों के नाम बताइए जिन्हें भारत सरकार द्वारा फरवरी 2013 में महारत्न का दर्जा दिया गया। तो ये वेल, बी एच ई एल और गेल, ये दोनों हैं। और महारत्न कंपनी और जो रत्न कंपनी, ये क्योंकि जो कंपनियां हैं उनको भी डिवाइड किया गया है ना उनके वर्क के अनुसार, तो ये भी पढ़ लीजिएगा इस इतिहास के अंतर, इसके इकोनॉमिक्स के अंतर्गत। अगला यहाँ पर प्रश्न है, ये देखिए, ये दिया है भारत सरकार द्वारा भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के जरिए आरंभ की गई विशिष्ट पहचान संख्या यानी कि आधार कार्ड योजना किसके लिए है? तो भारत के प्रत्येक नागरिक के लिए, सभी को पता है ये योजना। किस शहर में, ये देखिए पूरा, किस शहर में 2020 के ओलंपिक खेले गए, हो चुके हैं टोक्यो में, अब 2000 आप उसके बाद ये जो हैं 2024 और इस तरह से इसको याद करिएगा। इसके बाद मधुशाला किसकी कृति है, आप सभी को पता है, हरिवंश राय बच्चन जी की है। भारत के किस राज्य में 2013 में बादल फटने से हजारों लोगों की मौत हुई थी? तो उत्तराखंड में थी ये कंडीशन। भारत में doctor B R Ambedkar police अकादमी उत्तर प्रदेश में कहाँ है? कानपुर में, वो मुरादाबाद में, ठीक है, कानपुर नहीं मुरादाबाद में है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है क्योंकि पुलिस से रिलेटेड है, तो इन सबको पढ़ लीजिएगा। इसके बाद भारतीय वायुसेना के जो वर्तमान एयर चीफ मार्शल कौन है उनको पढ़ लीजिएगा, ये पहले का क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल अब तो बदल गई हैं, अब अब जो है फीमेल हैं, अब ये मैं नहीं बताऊंगी, वर्तमान राज्यपाल फीमेल हैं और इनका नाम आप बताएंगे, ठीक है, पटेल जी हैं, ये बता देती हूँ। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारत के में राष्ट्रगान की रचना तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने की थी राष्ट्रगान की। एगमार्क क्या है? तो एगमार्क खाद्य वस्तुओं की गुणवत्ता के लिए आश्वासन की मोहर है। निम्नलिखित में से किसको वीरता पुरस्कार, वो कौन सा इसमें से वीरता पुरस्कार है? तो परमवीर चक्र जो है सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार होता है, ये जो है वो वीरता पुरस्कार है। और ये तो जो है वो खेल से है, जो खेल में जो कोच होते हैं उनके लिए मिलता है, द्रोणाचार्य का मतलब गुरु। भारत रत्न जो है वो देश में, देश के प्रति अच्छे काम किए गए उनमें सबसे बड़ा पुरस्कार है भारत, भारत को आगे बढ़ाने के लिए। और ये भी, ये इकबाल सम्मान है। तो ये इस तरह से हैं, लेकिन परमवीर चक्र जो है वो वीरता चक्र के अंतर्गत है। यहाँ पर है भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है, और आज भी उत्तर प्रदेश ही है, ठीक है। चीनी के उत्पादन में याद कर लीजिएगा, ठीक है। पुस्तक देवदास के लेखक शरत चंद्र चट्टोपाध्याय हैं। 2013 में अर्जुन पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ था? तो ये विराट कोहली को। लेकिन इस बार 2023 का जो है वो किसे मिला है? वो मोहम्मद शमी को मिला है अर्जुन पुरस्कार, ठीक है। मोहम्मद शमी जो क्रिकेटर हैं, बॉलर हैं, जिन्होंने वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे, तो ये यहाँ पर मैं आपको बता दे रही हूँ, मोहम्मद शमी। इसके बाद यूपी के ही हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है इसलिए मैं बता रही हूँ। एड्स के का विस्तृत रूप आप सभी को पता है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम इसका फुल नेम होता है। और भारतीय रिजर्व बैंक के नए गवर्नर ये उस समय के हैं, और अब देख लीजिएगा कौन है गवर्नर। इसके बाद इस तरह के क्वेश्चन पता है क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चन भले ही ये आपके पहले आए हों, लेकिन आप एकदम अब क्लिक होगा माइंड कि जाके देखें कि कौन है गवर्नर। गोदान किसके द्वारा लिखी गई है, तो मुंशी प्रेमचंद के द्वारा। 2023 में किसे खेल रत्न पुरस्कार मिला था, तो रंजन सोधी को मिला था। एंजेला मर्केल कौन है, तो ये जर्मनी की उस समय चांसलर थी 2013 में, एंजेला मर्केल बहुत पॉपुलर लेडी। अगला यहाँ पर प्रश्न है ये, अगला है अक्टूबर 2013 में भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष उस समय 2013 में अरुंधति चट्टोपाध्याय चट्टा भट्टाचार्य थी। इसके बाद 2013 में साहित्य क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जो है वो एलिस मुनरो को मिला था। और साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार जरूर पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हिंदी के पर्पज से। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार निम्नलिखित किन कार्यों में दिया जाता है, तो विज्ञान के विभिन्न शाखाओं में उल्लेखनीय योगदान करने के लिए ये दिया जाता है। अग्नि फाइव क्या है, तो सतह से सतह पर मार करने वाली एक स्वदेशी मिसाइल है। उत्तर प्रदेश में लॉयन सफारी कहाँ पर है, तो ये इटावा में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ सकता है, ठीक है। पूरा लॉयन सफारी के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। फेलिन क्या है, अक्टूबर 2013 में बंगाल की खाड़ी में उठा चक्रवाती तूफान और एक नया तूफान इस बार 2023 के अंतर्गत है, उसको भी पढ़ लीजिएगा। यहाँ मैं आपको सब बताती चल रही हूँ, क्योंकि इस वीडियो में अगर मैं आपको सब डिटेल में बताऊंगी तो ये वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी और बच्चे देखना नहीं चाहते। ये आ, ये वाला साइन पूछा किसका, तो भारतीय रुपये का है ये साइन। ताज ये पूछ सकते हैं ये साइन बनाया किसने, ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है। ताज एक्सप्रेस वे किन शहरों को जोड़ता है, तो आगरा और ग्रेटर नोएडा को। अगला यहाँ पर है लॉन टेनिस में किस जोड़ी ने 2023 में 13 में यूएस डबल चैंपियनशिप जीता, तो लिएंडर पेस और रेडेक स्टेपाने स्टेपानेक ने। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो ये US doubles, US French Open और ये सारे जितने भी ओपन हैं बैडमिंटन से रिलेटेड और लॉन टेनिस से रिलेटेड, ये तो, तो सारे पढ़ लीजिएगा सब, क्योंकि इनमें से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये पूरे 80 क्वेश्चन अभी आपने देखे और इसमें जीएस के क्वेश्चन ज़्यादा थे, हिंदी के तो एक दो ही क्वेश्चन थे। तो इस तरह का पेपर आया था। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है ये जीएस के पर्पज़ से और काफ़ी कुछ क्वेश्चन जो है आपके माइंड में क्लिक हुए होंगे कि इस जो क्वेश्चन अगर आपके छूट रहे होंगे तो आपको रिमाइंड हो गया होगा कि इनको भी एक बार देखना है, पढ़ना है। तो इसलिए PREVIOUS YEAR के हमेशा PYQ जरूर करना चाहिए, PREVIOUS YEAR के जो क्वेश्चन होते हैं उनको सॉल्व करना चाहिए। तो वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।